फ्रेंड्स, मैं यशफीन आपका स्वागत करती हूँ Takshshila Tutorials के ऑनलाइन चैनल पर। तो दोस्तों आज होगा Lecture 6.9। Lecture 6.8 में हमने क्या पढ़ा था, आरएनए के बारे में पढ़ा था। आरएनए क्या होता है, उसके कितने प्रकार होते हैं, कौन सा जेनेटिक होता है, कौन सा नॉन जेनेटिक होता है। जेनेटिक आरएनए जिसको अनुवांशिक आरएनए कहते हैं वो वायरसेस में मिलता है। बहुत सारे वायरस ऐसे हैं जिसमें RNA as a genetic material अनुवांशिक पदार्थ होता है, जैसे कि क्यू बीटा आरएनए हो गया और बैक्टीरियोफेज हो गया, रियो वायरस हो गया। इन सब में क्या होता है, वायरस एक अनुवांशिक पदार्थ होता है। लेकिन नॉन जेनेटिक आरएनए, ये कौन सा आरएनए होता है, ये तीन प्रकार के होते हैं, टीआरएनए, एमआरएनए और आरआरएनए। इन सब के बारे में हमने आपको प्रीवियस लेक्चर में बताया था। I hope आपको सब समझ में आ गया होगा। तो आज हम पढ़ेंगे अनुलेखन का प्रक्रम। अनुलेखन किस प्रकार से होता है, जैसे कि हमने आपको बताया था कि अनुलेखन होता क्या है। सबसे पहले हमने आपको यही बताया था कि अनुलेखन क्या होता है। अनुलेखन में क्या होता है, डीएनए से आरएनए बनता है। ये बात तो बहुत पुरानी है, ठीक, प्रीवियस से प्रीवियस लेक्चर में हमने आपको बताया था। फिर उसके बाद हमने आपको आरएनए के बारे में बताया था कि आरएनए होते क्या हैं, क्योंकि अनुलेखन के प्रोसेस में मेन रोल किसका होता है, आरएनए का होता है, क्योंकि आरएनए ही बनता है। अब आरएनए किस प्रकार बनता है डीएनए से, इस प्रोसेस में आज के लेक्चर में हम आपको बताएंगे। अनुलेखन का प्रक्रम, द प्रोसेस ऑफ ट्रांसक्रिप्शन, कि ट्रांसक्रिप्शन होता है तो किस प्रकार से होता है, कैसे होता है। हमने आपको सिर्फ इतना बताया कि प्रमोटर होता है, स्ट्रक्चरल जीन मतलब संरचनात्मक जीन होते हैं, और एक समापक होता है टर्मिनेटर, जहाँ पे कोडॉन खत्म होता है। लेकिन वो किस प्रकार से इस प्रोसेस में भाग लेते हैं, इस पर सिर्फ हमारा आज का लेक्चर बेस है। आज के लेक्चर में हम इसका पूरा प्रक्रम देखेंगे, फिर इसका डायग्राम देखेंगे कि वो किस प्रकार से होता है और इस प्रक्रम में क्या-क्या चीज़ें होती हैं, ये हम आपको बताएंगे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का लेक्चर, जिसमें हमको पढ़ना क्या है, प्रोसेस ऑफ ट्रांसक्रिप्शन, मतलब अनुलेखन का प्रक्रम। ठीक दोस्तों, अनुलेखन का प्रक्रम पढ़ेंगे, प्रोसेस ऑफ ट्रांसले-, ट्रांसक्रिप्शन, कि किस प्रकार से डीएनए से क्या बनता है, आरएनए, कौन सा एंजाइम यूज होता है इसमें, वो क्या काम करता है, वो कैसे आता है, कैसे जाता है, कैसे कुंडली को खोलता है। दोस्तों एक बात याद होगी आपको, जब हमने डीएनए से डीएनए बनाया था तो हमने पहले कुंडलन को खोला था, मतलब डीएनए कॉइल होता है, कुंडलित होता है, उस कुंडलन को हमने खोला था। उसी प्रकार से एक एंजाइम इसमें यूज होता है जो सारे काम करता है, वो भी इसका कुंडलन पहले खोलता है, फिर आरएनए बनाता है और फिर कुंडली उसमें कर देता है और चुपचाप रास्ते से हट जाता है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं प्रोसेस ऑफ ट्रांसक्रिप्शन। सबसे पहले जीवाणु में डीएनए पर, क्योंकि हम ये वाला प्रोसेस पढ़ रहे हैं जो कि जीवाणुओं में होगा, जीवाणु में डीएनए पर निर्भर केवल एक आरएनए पॉलीमरेज। अब देखिए दोस्तों, इस प्रोसेस का ये आरएनए पॉलीमरेज एक हीरो है, ठीक। पूरा प्रोसेस सिर्फ डिपेंड करता है आरएनए पॉलीमरेज पर। RNA polymerase is really important in this process. इस प्रोसेस में, इस क्रिया में आरएनए पॉलीमरेज का सबसे बड़ा हाथ है। आरएनए पॉलीमरेज होता है जो सभी प्रकार के आरएनए का अनुलेखन को उत्प्रेरित करता है। सभी प्रकार के आरएनए से मतलब है आरआरएनए, टीआरएनए, एमआरएनए, ये तीनों प्रकार कौन बनाता है? आरएनए पॉलीमरेज। कहाँ पर दोस्तों? डीएनए पर, क्योंकि हम वही तो पढ़ रहे हैं, डीएनए से आरएनए का बनना क्या कहलाता है? ट्रांसक्रिप्शन, अनुलेखन उत्प्रेरित करता है। आरएनए पॉलीमरेज उन्नायक यानी कि प्रोमोटर जो सबसे पहले था, याद होगा आपको, कुछ इस प्रकार का हमने आपको स्ट्रक्चर दिखाया था जिसमें यहाँ पर सबसे पहले क्या था दोस्तों? उन्नायक था, ठीक, प्रोमोटर था। फिर उसके बाद यहाँ पे बीच में क्या थे? स्ट्रक्चरल जीन थे जिनको संरचनात्मक जीन बोला था। और फिर उसके बाद यहाँ पे क्या था? कुछ इस प्रकार का समापक था। ये हमने बताई थी आपको कि ये अनुलेखन की क्रिया है, लेकिन ये अनुलेखन की क्रिया हुई तो कैसे हुई डीएनए में, ये हम आपको इस प्रोसेस में बताते हैं। अनुलेखन को प्रेरित करता है तीनों प्रकार का। आरएनए पॉलीमरेज उन्नायक से जुड़ता है। सबसे पहले प्रोसेस कुछ इस प्रकार की आएगी, ये हो गया क्या? डीएनए, ठीक, जिसमें क्या बनेगा? आरएनए बनेगा। इस डीएनए में किस प्रकार से आरएनए बनेगा? जब आरएनए पॉलीमरेज आके किससे जुड़ जाएगा? प्रमोटर साइट से। कुछ इस प्रकार का आता है आरएनए पॉलीमरेज, ठीक, इसको रो फैक्टर भी बोलते हैं। रो कुछ इस प्रकार से बनता है, ना आधा ना वाला, तो ये जाएगा ऊपर और इसकी कॉइलिंग को ओपन कर देगा, ठीक दोस्तों। इस प्रकार से डीएनए जाएगा और इसकी कॉइलिंग खुल जाएगी। कुछ इस प्रकार से इसकी कॉइलिंग देखिए खुल गई, बीच में पतला सा था फिर आके खुल गया। किसने खोला? इस आरएनए ने। अब ये जो आरएनए पॉलीमरेज है एंजाइम, दोस्तों आरएनए पॉलीमरेज क्या है? एक एंजाइम है। लास्ट में क्या लिखा है? एज, ए एस ई लास्ट में जिसके होता है वो क्या होता है? एंजाइम होता है, ठीक। ये जो रो फैक्टर वाला आरएनए पॉलीमरेज है वो अब इसके अंदर चला जाएगा, ठीक, यहाँ पे चला गया। अब क्या काम करेगा? ये आरएनए बनाना शुरू करेगा। ये आरएनए बनाएगा और इसको यहाँ से निकाल देगा। कैसे? जैसे ही ये आरएनए बना, यहाँ अंदर गया, यहाँ पे इसने कोडिंग पढ़ी जो भी थी, वहाँ पे उसको थाइमिन को यूरेसिल से चेंज कर दिया और उसके बाद कुछ इस प्रकार से आरएनए निकाल दिया, ठीक। ऑल्टरनेट पेन से दिखा देते हैं। कुछ इस प्रकार से उसने आरएनए बना के बाहर निकाल दिया। ये आरएनए है दोस्तों, ठीक।
ये क्या है? आरएनए। अब चाहे ये आरआरएनए हो, टीआरएनए हो, वो उसकी रिक्वायरमेंट पे डिपेंड करता है। तो ये क्या था? आरएनए पॉलीमरेज, जो कि सबसे पहले अंदर जाके डीएनए को कॉइलिंग को खोल देता है। उसकी कॉइलिंग को खोलने के बाद अंदर जाके कोडिंग करता है और किसका निर्माण कर देता है? आरएनए का निर्माण कर देता है। आरएनए का निर्माण करके ये इधर आ जाता है और ये वाला जो रो फैक्टर है वो बाहर निकल जाता है और आरएनए जैसे यहाँ पे बन गया उसके बाद ये बाहर निकल के केंद्रक के बाहर चला जाता है, अपना काम करने लगता है और ये रो फैक्टर यहाँ से बाहर निकल आता है, ठीक। पॉलीमरेज यहाँ से बाहर निकल आता है और ये फिर जाके दूसरी जगह पे फिर आरएनए बनाएगा। और यहाँ पे जैसे ये पहले था ये वैसे ही हो जाता है। जब डीएनए निकल गया, ठीक, डीएनए बन के निकल गया, आरएनए पॉलीमरेज ने अपना काम कर दिया, वो निकल गया, ये दोनों यहाँ से हट गए। फिर उसके बाद क्या हुआ, ये अपनी नॉर्मल जो नॉर्मल अवस्था होती है उसमें ये वापस आ जाता है। फिर उसके बाद ये आरएनए पॉलीमरेज कहीं जाएगा किसी डीएनए में, फिर उसकी कॉइलिंग खोलेगा और उसके बाद फिर से यही प्रोसेस चलता रहेगा जिससे आरएनए बनते रहते हैं। तो दोस्तों अब आगे बढ़ते हैं, प्रमोटर साइट से जुड़कर अनुलेखन को प्रारंभ करता है। देखिए यहाँ पे अनुलेखन को प्रारंभ हो जाता है या कुंडली की ओर आगे खुलने की तथा उसकी दीर्घाकरण में सहायता करता है। कौन? आरएनए पॉलीमरेज। केवल छोटी लंबाई वाला आरएनए एंजाइम से जुड़ता है। जब आरएनए पॉलीमरेज समापक किनारे पर पहुंच जाता है, मतलब पूरा ये क्या बन गया, आरएनए बन गया, समापक किनारे पे पहुंच गया जहां पे कोडिंग खत्म करनी है, आरएनए बन चुका है, उसके बाद पहुंच जाता है तब नवनिर्मित आरएनए, नवनिर्मित आरएनए कौन सा हुआ, ये वाला आरएनए जो नया नया अभी बना है, ठीक, ये वाला क्या है, नवनिर्मित आरएनए, मतलब नया नया अभी बना है। नवनिर्मित आरएनए व आरएनए पॉलीमरेज अलग हो जाते हैं। जो दोस्तों अभी हमने आपको दिखाया कि ये जो नवनिर्मित आरएनए है ये अलग हो जाता है, ठीक, ये यहाँ से हट जाएगा और आगे बढ़ जाएगा। और जो आरएनए और दूसरा क्या है, आरएनए पॉलीमरेज, आरएनए पॉलीमरेज भी क्या करेगा, यहाँ से बाहर आ जाएगा। आरएनए पॉलीमरेज अलग हो जाता है, इसके परिणाम स्वरूप अनुलेखन का समापन हो जाता है। यहाँ पे क्या हुआ, अनुलेखन का समापन हो गया। फिर से दोस्तों एक बार बता देते हैं, इसमें मेन रोल किसका है, आरएनए पॉलीमरेज का है। आरएनए पॉलीमरेज जाता है प्रमोटर साइट से जुड़ जाता है। यही चीजें बस ध्यान में रखिए और इन्हीं चीजों को लिखना है, ठीक। सबसे पहला आरएनए पॉलीमरेज जो कि एक एंजाइम है, ये क्या काम करता है, प्रमोटर साइट से आके जुड़ जाता है। आप भी मेरे साथ बोलिए ध्यान से, आराम से, ठीक, दिमाग लगा के।
प्रोमोटर साइड से जुड़ जाता है और वहां से अनुलेखन प्रारंभ कर देता है। यही क्या काम करता है, कुंडली को खोल देता है। कुंडली को खोलने के बाद आरएनए पॉलीमरेज पूरा डीएनए आरएनए बनाता है और जैसे ही ये समापक किनारे पे पहुंच जाता है, समापक किनारे पे पहुंचने के बाद ये नवनिर्मित आरएनए और आरएनए पॉलीमरेज दोनों अलग हो जाते हैं। दोनों अलग होने के बाद ये समापन जो अनुलेखन की प्रोसेस है वो समाप्त हो जाती है। तो ये डायग्राम तो हमने अभी आपको ऐसे ही दिखाया, अब हम इसको मिटा के इसका एक अच्छा सा डायग्राम बनाएंगे और उसमें आपको दिखाएंगे कि किस प्रकार से डीएनए बनता, आरएनए बनता है और आरएनए अलग हो जाता है, आरएनए पॉलीमरेज अलग हो जाता है और वो फिर से जाके एक नया आरएनए बनाता है। और नवनिर्मित आरएनए केंद्रक में बनने के बाद कहाँ चला जाता है, कोशा द्रव्य में। और जो भी उसका काम होता है, चाहे वो एमआरएनए का काम हो या वो आरआरएनए का काम हो या वो टीआरएनए का बना हो, वो जो काम उसका होता है वो काम वो करने लगता है। तो चलिए दोस्तों अब देखते हैं इसका एक खूबसूरत सा डायग्राम जिससे आपको ये पूरी प्रोसेस आराम से समझ में आ जाएगी। तो दोस्तों ये है जीवाणुओं में अनुलेखन की प्रक्रिया। सबसे पहले देखिए ये three prime to five prime है और फिर ये five prime to three prime दिशा में एक डीएनए जा रहा है, ये एक डीएनए, ठीक। फिर इसमें बीच में आता है DNA polymerase. DNA polymerase enzyme जो होता है वो आता है और इसके बीच में चला जाता है। ये यहाँ से कहाँ चला जाएगा, इसके बीच में चला जाएगा, कुछ इस प्रकार से। ये हो गया पहला प्रोसेस, ये है दूसरा प्रोसेस और ये है तीसरा प्रोसेस, ठीक। पहले प्रोसेस का नाम है प्रारंभन, ये होता है प्रारंभन, और दूसरा होता है दीर्घाकरण। दीर्घाकरण में इसके अंदर का पूरा सारा प्रोसेस होता है आरएनए बनने का, और तीसरा होता है समापन। समापन जैसे कि नाम ही से समझ में आ रहा है, इसमें क्या होगा, अनुलेखन की क्रिया समाप्त हो जाएगी। तो सबसे पहली वाली प्रोसेस में क्या-क्या काम होता है, प्रारंभन में, जैसे कि प्रारंभन इसका नाम है तो शुरुआत करेगा, ठीक। किसकी शुरुआत करेगा, आरएनए के बनाने की शुरुआत करेगा। अनुलेखन की प्रोसेस में होता ही क्या है, डीएनए से कौन बन जाता है, आरएनए बन जाता है। अब वो किस प्रकार से बनता है ये आपको बताते हैं। एक डीएनए है, ठीक, जो कि थ्री प्राइम से फाइव प्राइम है, फाइव प्राइम से थ्री प्राइम है। इसमें आती है अब एक प्रोसेस प्रारंभन की, जिसमें क्या होता है, आरएनए पॉलीमरेज इनके बीच में चला जाता है, डीएनए के बीच में घुस जाता है और उसके बाद क्या करता है, उसको आकुंडलित करता है। आकुंडलित मतलब उसको डीकॉइल करता है। डीएनए इस तरीके से मुड़ा होता है और इसको बीच में से खोल देता है और खुद जाके यहाँ पे बैठ जाता है। खुद जाके बैठने के बाद एक प्रोसेस करता है दीर्घीकरण की। दीर्घीकरण में क्या करता है, ये डीएनए का निर्माण करता है। यहाँ से थाइमिन के बेसिस को हटाता जाएगा, यूरेसिल जोड़ता जाएगा और ये क्या बन गया, एक नवनिर्मित आरएनए। ठीक दोस्तों, ये क्या बन गया, एक नया आरएनए। इस नए आरएनए के बनने के बाद आरएनए बनने की तो प्रोसेस कंप्लीट हो गई कि आरएनए इस प्रकार से बन गया। याद रखिएगा ये जो गोला है ये क्या है, आरएनए पॉलीमरेज है।
ये क्या है? एक एंजाइम होता है। फिर दूसरी प्रोसेस होने के बाद जब डीएनए बनने के बाद इसकी तीसरी प्रोसेस आती है जो कि है समापन की प्रोसेस। समापन मतलब इसका अंत हो जाता है। यहाँ पे किस प्रकार से जो ये कुंडलन होता है वो आगे चल के फिर से कुंडलित हो जाता है, फिर से वो कुछ इसी प्रकार की रचना बन जाती है। लेकिन उससे पहले क्या होता है कि इसके अंदर जो उपस्थित आरएनए पॉलीमरेज होता है वो यहाँ से बाहर निकल जाता है, ठीक, और जो नवनिर्मित आरएनए होता है वो भी यहाँ से बाहर निकल जाता है। ये पूरी प्रोसेस कहाँ हुई? सेल के केंद्रक में हुई। ठीक दोस्तों, सेल के केंद्रक में हुई। केंद्रक में क्या बना? आरएनए बना। आरएनए हमने पढ़ा है कि हमने प्रीवियस लेक्चर में आपको बताया ही है कि टीआरएनए, एमआरएनए और आरआरएनए, इन सब का निर्माण कहाँ होता है? अनुलेखन की प्रक्रिया के द्वारा केंद्रक में होता है। केंद्रक में इनका निर्माण होने के बाद ये देखिए, ये यहाँ से भाग के कहाँ चला जाएगा? सेल के साइटोप्लाज्म में, मतलब कोशिका के कोशाद्रव्य में। कोशाद्रव्य में जाने के बाद जो भी इसका काम होगा, मान लीजिए ये टीआरएनए है, ये यहाँ से सारे जो ट्रांसफर कोडॉन है वो यहाँ से लेकर कहाँ चला जाएगा? राइबोसोमल आरएनए पे चला जाएगा, ताकि वो इसकी प्रोटीन बना सके। ठीक दोस्तों, तो ये वाली प्रोसेस पूरी कंप्लीट होती है अनुलेखन का प्रक्रम। इसमें थोड़े से और पॉइंट्स हैं जिनको हम देख के अपना लेक्चर कंप्लीट करते हैं। दोस्तों इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जैसे केवल आरएनए पॉलीमरेज ही दीर्घाकरण। अब देखिए दीर्घाकरण क्या थी? दूसरी वाली प्रोसेस थी, पहली प्रारंभन थी और दूसरी क्या थी? दीर्घाकरण, और तीसरी क्या थी? समापन। तो पहली वाली हो गई प्रारंभन हो गई, फिर उसके बाद आरएनए पॉलीमरेज ही ने क्या किया? दीर्घीकरण की प्रोसेस करी, क्रिया को उत्प्रेरित करने में सक्षम है। जब तक कि आरएनए पॉलीमरेज आके डीएनए के बीच में नहीं जाएगा, जब तक कि अनुलेखन की प्रोसेस नहीं होगी। फिर उसके बाद या अस्थायी रूप से प्रारंभन कारक, ठीक, प्रारंभन कारक दोस्तों प्रमोटर साइड और तथा समापन कारक, मतलब जो टर्मिनेटर साइड है जहाँ पे कोडन का खत्म होता है, आरएनए का बनना खत्म होता है, और प्रारंभन कारक जहाँ पे इसका प्रारंभ होता है, जहाँ पे ये शुरू होता है, और समापन में जहाँ पे ये समाप्त होता है से जुड़ता है, और उसके बाद सारी क्रिया आरएनए प्राइमर करने के बाद वो वहाँ से बाहर निकल जाता है। जीवाणुओं में क्या होता है? स्थानांतरण की और ये अनुलेखन की दोनों क्रियाएं संपन्न साथ-साथ होती हैं। स्थानांतरण दोस्तों अभी आने वाले लेक्चर्स में हम आपको स्थानांतरण के बारे में पढ़ाएंगे कि स्थानांतरण क्या होता है, आरएनए से प्रोटीन का बनना। अभी तक के हमने आपको आरएनए के बारे में बताया, आरएनए कैसे बना ये बनाया बताया, और आरएनए का मेन काम क्या होता है? प्रोटीन बनाना होता है। जैसे कि राइबोसोमल आरएनए जो कि अकेला 80% होता है सेल में, वो किस प्रकार से होता है? क्योंकि उसको क्या बनानी होती है? प्रोटीन। तो दोस्तों आने वाले लेक्चर्स में हम देखेंगे कि किस प्रकार से आरएनए से क्या बनती है? प्रोटीन। कुछ इस प्रकार से आरएनए क्या बनाएगा? प्रोटीन बनाएगा, और इसी प्रोसेस को कहते हैं स्थानांतरण। ठीक, स्थानांतरण को इंग्लिश में कहते हैं ट्रांसलेशन।
इस प्रोसेस का नाम क्या होता है? ट्रांसलेशन। आरएनए से क्या बनेगा? प्रोटीन बनेगा। अब एक बार और आपको हम क्विक रिवीजन करा दें कि हमने सबसे पहले बनाया था डीएनए से डीएनए, ठीक। डीएनए से डीएनए बनाने की क्रिया हमारी क्या कहलाई थी? प्रतिकृति, ठीक। इसको क्या कहा था? प्रतिकृति, और इसको इंग्लिश में कहते थे रेप्लिकेशन, ठीक दोस्तों। डीएनए से क्या बना था? डीएनए। फिर बना था डीएनए से हमने बनाया क्या? आरएनए, जो हम अभी प्रोसेस पढ़ रहे हैं, अनुलेखन की प्रक्रिया। अनुलेखन की प्रक्रिया में हमने क्या किया? डीएनए से क्या बनाया? आरएनए। तो ये कौन सी प्रक्रिया हो गई? अनुलेखन। अनुलेखन को दोस्तों इंग्लिश में क्या कहते हैं? ट्रांसक्रिप्शन। दोस्तों ट्रांसक्रिप्शन। अब हम आने वाले अपने लेक्चर्स में क्या करेंगे? आरएनए से प्रोटीन बनाएंगे और इसको स्थानांतरण मतलब ट्रांसलेशन बोलेंगे, ठीक। ये आने वाले लेक्चर्स में हम पढ़ेंगे कि किस प्रकार से आरएनए से क्या बनती है, प्रोटीन बनती है। और प्रोटीन, प्रोटीन ही से तो हमारा पूरा शरीर बना है। जिस प्रकार की प्रोटीन होगी उसी प्रकार के हमारे क्या होंगे, लक्षण होंगे। तो दोस्तों देखिए, सबसे पहले डीएनए से डीएनए प्रतिकृति जो हमने आपको पढ़ा दिया है किस प्रकार से बनती है, इसके छह स्टेप्स थे, उन छह स्टेप्स के बारे में अच्छे से याद रखिएगा। फिर हमने पढ़ाया आपको अभी डीएनए से आरएनए, ठीक, इसको बोला अनुलेखन और ट्रांसक्रिप्शन। और फिर आता है आरएनए से प्रोटीन का बनना, जो हम आने वाले लेक्चर्स में पढ़ेंगे। दोस्तों ये तीन प्रोसेस हैं, पहली प्रोसेस, दूसरी क्रिया और ये हो गई तीसरी क्रिया। ये तीनों क्रियाएं अलग-अलग पूछी जाती हैं और प्लस ये हमेशा लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस में आती है, जिसमें सबसे ज्यादा पूछी जाने वाली प्रोसेस ये है, ठीक, रेप्लिकेशन या डुप्लीकेशन, या इसको द्विगुणन कहते हैं, जिसमें डीएनए से क्या बनता है, डीएनए। सबसे ज़्यादा पूछी जाने वाली यही प्रोसेस है, फिर उसके बाद ये वाली पूछी जाती है और उसके बाद ये वाली पूछी जाती है। तो ऐसा तो कुछ नहीं है कि जो कम पूछी जाती है वो हमें पढ़नी नहीं है और जो ज़्यादा पूछी जाती है वो हमें पढ़नी है, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। हम पूरा कोर्स कंप्लीट करेंगे, धीरे धीरे करके, आराम आराम करके सब कुछ समझेंगे, ताकि हम क्या सोचें कि जाए क्वेश्चन कहीं से भी आ जाए, हमें तो क्या है, पूरा पेपर हमें तो आता ही है, हमने तो सब कुछ पढ़ा है, चाहे क्वेश्चन कहीं से भी आ जाए। इसीलिए कहते हैं छोटे से छोटे टॉपिक भी कवर करने चाहिए और बड़े से बड़े टॉपिक भी कवर करने चाहिए, क्योंकि हो सकता है छोटा question short answer type questions में आ जाए, और जब तक शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन नहीं करेंगे तो लॉन्ग से नंबर इतने नहीं मिल पाते हैं जितने शॉर्ट से मिलते हैं। अगर शॉर्ट आपने एग्जैक्टली टोटल अच्छा सा लिख दिया है तो वो आपको पूरे नंबर देता है, लेकिन लॉन्ग अगर आपका कहीं थोड़ा बहुत डगमगा जाता है तो उसमें क्या होते हैं, थोड़े से नंबर कट जाते हैं। तो दोस्तों आज का लेक्चर हमारे यहीं पे कंप्लीट होता है। इस लेक्चर से रिलेटेड सारे नोट्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट क्लास में। Thank you.